सुबह आठ बजे से जुड़िए BIZ Tak के साथ। बताएँगे बजट की हर छोटी बड़ी बात। टैक्स का आपकी जेब पर क्या होगा असर, देंगे बाजार में पैसे बनाने का गुरु मंत्र, क्या होगा सस्ता क्या महँगा, होगी आपकी काम की हर बात। तो फटाफट जुड़िए BIZ Tak के साथ।
नमस्कार, आप देख रहे हैं BIZ Tak का खास शो। बजट बेहद ही नज़दीक है और इस बजट को लेकर एक्साइटमेंट इसलिए है क्योंकि ये Modi 3.0 सरकार का है पहला बजट। कैसा रहेगा ये बजट, क्या है एक्सपेक्टेशन, और जिस रफ्तार से भारतीय इकोनॉमी ग्रो करके गई है, क्या वो आने वाले समय के लिए इस बजट के बाद सरकार कुछ ऐसा करेगी कि आर्थिक मोर्चे पर और तेज गति से भारत दौड़ेगा? तो इस मुद्दे पर बात करने के लिए आज हमारे साथ बेहद ही खास मेहमान जुड़े हैं, गुरचरण दास जी, फेमस ऑथर हैं, मैनेजमेंट गुरु हैं। सर, बहुत बहुत शुक्रिया अपना समय BIZ Tak को देने के लिए।
Thank you. और मुझे भी बहुत खुशी है। और मैं, आपने मुझे बुलाया मैनेजमेंट गुरु, ये मेरी भाषा में क्या मतलब होता है इसका? इसका मतलब होता है guru, G U, which means good at understanding, R U, guru, वो होता है बट रिलेटिवली यूजलेस। <laughs>
सर, पर, अ, जो हम आज का इंटरव्यू कर रहे हैं ना, That is related to budget, और जो ये गठबंधन की सरकार बनी है ना, इसके सामने चैलेंजेस बहुत ज़्यादा आने वाले हैं, ये तो समझ में आ रहा है, लेकिन दिस इज़ बजट और ये एक तरीके का पूरा रोड मैप होगा, हिसाब किताब ही हो गया एक तरीके का पूरे फिस्कल के लिए।
हाँ। हम्म।
सरकार के पास एक तो आप ये बताएँ कि क्या चुनौतियां हैं इस बजट को लेकर, और ये जो गठबंधन की सरकार का बजट होगा ये कैसा होगा, क्या ये पॉपुलिस्ट बजट होगा या फिर रिफॉर्म्स पे सरकार का जोर होगा?
ये <clears throat> पॉपुलिस्ट बजट नहीं होगा, ये कंटिन्यूटी का बजट होगा। और इन्होंने, ये गवर्नमेंट ने देखा है, ये जो पहले बजट हुए हैं प्रीवियस गवर्नमेंट्स में, काफ़ी रिस्पॉन्सिबल बजट रहे हैं। और इस रिस्पॉन्सिबल बजट्स के वजह से, मतलब कैपिटल इन्वेस्टमेंट की है, इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया है, इसी के कारण से तो इंडिया इस वक्त, अ, कहते हैं कि सब देशों में सबसे बड़ी हमारी रफ्तार है। Six seven percent growth rate वाकई ख़ास चीज़ है और हमें उसके बारे में खुशी होनी चाहिए। तो लेकिन अब ये सही कहते हैं कि ये गठबंधन का बजट है, तो लेकिन पॉपुलिस्ट नहीं होगा। हाँ, बिहार के लिए और आंध्रा के लिए कोई कोई ना कोई इनको पैकेज देना पड़ेगा। अब कैसे करेंगे ये नहीं कह सकते, पर सही बात जो ये है कि बिहार की जो ट्रेजरी है वो इस वक्त काफ़ी ख़तरनाक है। वो क्यों? क्योंकि उन्होंने टैक्स नहीं लिया, मतलब उन्होंने शराब बंद कर दी और सबसे स्टेट्स के सबसे बड़ा जो होता है ना बजट
हम्म। रेवेन्यू का सोर्स,
रेवेन्यू का सोर्स होता है, वो टैक्स टैक्सेशन ऑन अल्कोहल होता है, तो वो बंद हो गया। तो अब फंसे हुए हैं और तो हाँ, कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा इन उन्हें लिए के लिए, पर अब क्या कैसे होगा बजट कैसे रिफ्लेक्ट करा है वो वो नहीं कह सकते। और आंध्रा आंध्रा के लिए तो मैं कहता हूँ कि बहुत, मेरी तो बहुत सिंपैथी है, क्योंकि मैं समझता हूँ कि नीतीश बाबू, नीतीश नहीं, चंद्रबाबू नायडू, सॉरी, चंद्रबाबू वाकई इंडिया के सबसे बढ़िया रिफॉर्मर हैं इस वक्त।
चंद्रबाबू नायडू,
और वो जो चाहते हैं वो अमरा, उनका जो प्रोजेक्ट है अमरावती का प्रोजेक्ट, वो वाकई बहुत बढ़िया प्रोजेक्ट है। और उसके साथ में साथ जो उनका ट्रैक रिकॉर्ड है हैदराबाद में, उन्होंने हैदराबाद को ट्रांसफॉर्म कर दिया, साइबराबाद बना दिया, तो बहुत सारी इन्वेस्टमेंट आई, बहुत हमें अब तो हैदराबाद एक किस्म मॉडर्न सिटी हो गई है। तो वो आंध्रा को भी करना चाहते हैं। तो आंध्रा को, आंध्रा देश को बड़ा फ़ायदा मिल सकता है कि अगर एक पोर्ट, ईस्टर्न पोर्ट, हमारे पास कोई डिसेंट ईस्टर्न पोर्ट नहीं है, जो जहाँ जैसे मुद्रा है वेस्टर्न में, आ, वैसा, क्योंकि जो अगर आंध्रा की तरक्की होनी है वो ऐसे हो सकती है through exports and become competitive through exports. तो या विश, या विशाखापट्टनम को कर सकते हैं, क्योंकि वो पार्टली डिफेंस फोर्सेस का भी पोर्ट है ना, तो कोई अरेंजमेंट कर सकते हैं। तो इसलिए आंध्रा के लिए पैकेज वाकई काम देश के लिए, देश का काम है। अब बिहार का पैकेज तो करना ही पड़ेगा।
पर आप कह रहे हैं पॉपुलिस्ट बजट नहीं होगा, सर क्यों नहीं होगा? बीजेपी को तो एक सेटबैक लग गया ना इस इलेक्शन में।
नहीं, पर इतना फिर भी गवर्नमेंट आ गई, 242 सबसे बड़ी है, और उन्होंने वाकई सक्सेस देखा है।
और
जो पॉलिसीज़ इन ये जो इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट पॉलिसीज़ है, काफ़ी फ़ायदा हुआ है देश का, सिर्फ रोज़गारी नहीं आई। तो उस पर मेरा ख्याल है फोकस होगा।
इस बजट में फोकस होगा। सर 2.11 लाख करोड़ रुपीस का RBI से डिविडेंड भी मिल रखा है।
हम्म।
इस डिविडेंड का इस्तेमाल आप क्या कर क्या सोचते हैं किस तरीके से होगा? क्या फ्री की रेवड़ियाँ बांटने में तो नहीं हो जाएगा?
नहीं नहीं, ये ये बिल्कुल सही मैं कह सकता हूँ कि रेवड़ियाँ बांटने वाला बजट नहीं होगा। और ये बहुत सी चीज़ों की ज़रूरत है। मतलब एक तो हमारा जो डेट है, जो चुकाना है हमें, आ, इतना जो पास्ट डेट जो हमारा है बहुत ज़्यादा है, इसलिए फिस्कल ये fiscal prudent fiscally prudent budget होगा। मतलब ये जो जो फिस्कल पाथ है ना, फिस्कल डेफिसिट अब पाँच फाइव पॉइंट वन पे हम आ, आ रहे हैं और आखिर फोर पॉइंट फाइव टारगेट है। तो ये ये we will keep on that track. और और तो मैं मेरा कहना मतलब है जो पैसे आएंगे RBI से वो ठीक काम में लगेंगे, ये रेवड़ियों बांटने में नहीं लगेंगे।
अच्छा, एक काम सरकार लगातार करती चली जा रही है और सरकार का फोकस बहुत है, कैपेक्स हम बार बार सुनते हैं बजट में, और इस बार का जो अंतरिम बजट में जो अनाउंसमेंट हुई थी उसमें था 11.11 लाख करोड़ रुपीस का कैपेक्स। क्या सरकार का फोकस अभी ऐसे ही इंफ्रास्ट्रक्चर ग्रोथ पे, कैपेक्स बढ़ाने पर ही होगा या फिर इस ग्रोथ में स्लो डाउन देखने को मिल सकता है?
तो मैं ये दो तरीके से जवाब दूंगा। एक तो शॉर्ट आंसर है, शॉर्ट आंसर है कि ये रेवड़ियाँ बांटने में नहीं होगा। और ये जो कैपेक्स है, अब government को भी समझ आ रही है कि हाँ, इंफ्रास्ट्रक्चर हम काफ़ी दस साल में काफ़ी बनाया है, रोड माइलेज डबल हो गई है, पोर्ट हैंडलिंग कैपेसिटी चार गुना बढ़ गई है, तो अच्छी चीज़ें हुई हैं क्योंकि हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत बहुत वीक सा था। और अब जो प्रोजेक्ट्स चालू हैं वो तो ज़रूर ख़त्म करेंगे, पर नए प्रोजेक्ट्स अब सोचेंगे कि ये ये, ये मतलब जो आएगा ना मन में बात, और government भी उस सोच में है, यही सोच में है कि मैं अब दो मिनट लूँगा आपको बताने के लिए बैकग्राउंड थोड़ा, कि 1991 में हमारे हमें आर्थिक आज़ादी मिली, इकोनॉमिक फ्रीडम मिली।
जी जी।
उसके बाद सारा जो तरक्की हुई है उसके बाद हुई है। तो ये तीस साल जो गुजर गए हैं, हमारा रेट ऑफ़ ग्रोथ छः परसेंट है। अब छः परसेंट वाकई काफ़ी अच्छी अच्छा है, कोई बहुत कम देशों ने किया है ये। और छः percent annual growth net of inflation real growth जिसको कहते हैं, ये जो रफ्तार है बढ़िया है और हमें खुश होना चाहिए। लेकिन ये रफ्तार ने जो रोज़गारी बनानी थी वो नहीं आई। रोज़गारी उसके साथ छः परसेंट के साथ ज़्यादा आनी चाहिए थी। क्यों? क्योंकि हमारा देश बड़ा है खाली दो इंजन से। तीन इंजन होते हैं इकोनॉमी के। एक होता है सर्विसेज, उसमें हम सफल रहे हैं। दूसरा होता है एग्रीकल्चर, उसमें भी काफ़ी सफल रहे हैं। डेफिसिट थे, अब सरप्लस हो गए हैं, एक्सपोर्ट कर रहे हैं एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स। तीसरा होता है मैन्युफैक्चरिंग। हमारा manufacturing to percent of GDP पंद्रह परसेंट है इस वक्त। इस वक्त तीस परसेंट के ऊपर होना चाहिए था, मतलब आधा है। तो तो एक किस्म के हम अस, असफल हैं, फेल हो गए हैं। और क्यों फेल हो गए हैं? फेल हो गए हैं क्योंकि हमने अभी तक जिसको कहते हैं ना इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन, वो नहीं की। इसका मतलब और वो क्या था, सारे जो देश आ, वेस्ट के,
ताइवान और चीन।
नहीं पहले वेस्ट के देखो, अमेरिका, विलायत, इंग्लैंड, यूरोप के देश, और लेटेस्ट ये पिछले पचास साल में जो सबसे ज़्यादा सफल हुए हैं, ताइवान, जापान से शुरू हुआ, जापान, ताइवान, कोरिया, सिंगापुर, अब लेटेस्ट चाइना। और चाइना छोटी जगह नहीं है, बड़ा देश है। ये सबने एक मंत्र फॉलो किया है, वो है एक्सपोर्ट जो होते हैं ना लेबर इंटेंसिव मैन्युफैक्चर्ड गुड्स, मतलब जहाँ लेबर लगती है, रोजगारी रोजगारी, हाँ, labour intensive labour intensive manufactured goods, जैसे कपड़े, जूते,
हम्म।
खिलौने, फूड प्रोसेसिंग, मतलब जिसमें ज़्यादा लेबर लगे ना तो सब लोगों का फ़ायदा होता है। तो इस इस कारण से ही हमारी डिमांड जो है, हम कहते हैं ना, डिमांड का कम है, कंज्यूमर डिमांड मार्केट में कम है, क्योंकि रोज़गार ही नहीं है। जो लोग काम, इसका मतलब अनएम्प्लॉयमेंट नहीं है, ये नहीं कहना मतलब मेरा मतलब। हमारे देश में कोई हर बंदा काम करता है, पर वो क्या कहाँ जाता है, किसान बन जाता है फिर। तो वो नौकरी, वो कोई किसान का बेटा किसान नहीं बनना चाहता, तो उसमें लो प्रोडक्टिविटी होती है, तो लो इनकम होती है। तो इसलिए मेरे कहने का मतलब है कि वो हमारा मंत्र जो उन्होंने किया, हमने नहीं किया, और इसलिए हम फेल हो गए।
तो मैन्युफैक्चरिंग को सरकार को बढ़ावा देना है, पर सर हमारा कॉम्पिटिटिव एडवांटेज अभी तो सर्विसेज है ना, हम सर्विसेज सेक्टर में बहुत स्ट्रॉन्ग ग्रोथ कर रहे हैं। हाँ, लेबर इंटेंसिव अगर जाना है तो फिर मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ावा देना होगा, तो ये तो बिल्कुल तालमेल बिठाना
ठीक है, नहीं ठीक है, नहीं नहीं सही बात है, सर्विसेज सब किस्म की होती हैं, लेकिन जो सर्विसेज ने हमको देश में वाकई बनाया है, जहां दुनिया रिकग्नाइज कर रही है, वो आईटी एरिया में है। High end services, legal services, advertising services, सब प्रोफेशनल सर्विसेज, मेडिकल सर्विसेज, सब किस्म की हम सर्विस कर रहे हैं, अच्छा है।
और एक्सपोर्ट भी करते हैं।
और बंद, हाँ उनको बंद नहीं करना, पर वो जो एक्सपोर्ट्स 28 ट्रिलियन डॉलर्स एक्सपोर्ट होता है, वो कम है। तो मतलब मेरा ये है कि वो उसको करते जाओ, वो इंजन को बंद नहीं करना, पर जहां हम फेल हुए हैं वहां भी हमको सोच देखना चाहिए क्यों फेल हुए हैं। तो इसलिए जो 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 इस गवर्नमेंट की प्रायोरिटी है, प्रायोरिटी होनी चाहिए, अगर नहीं है तो प्रायोरिटी वो होनी चाहिए to increase the share of manufacturing, to increase the share of manufactured exports, क्योंकि कोई अपनी कंट्री की मार्केट, अपनी देश की मार्केट काफ़ी बड़ी नहीं होती, किसी के लिए नहीं होती, चीन के लिए भी नहीं होती, चीन की नहीं थी, अमेरिका की नहीं थी, सब ने एक्सपोर्ट किया था।
दुनिया भर को बेचो।
तो इसलिए मेरा कहन मेरा मतलब है कि अब जो दृष्टि देश की जानी चाहिए, जो प्रायोरिटी होनी चाहिए, वो होनी चाहिए रोज़गारी, और रोज़गारी मैन्युफैक्चर्ड से, मैन्युफैक्चरिंग से और ख़ासकर लेबर इंटेंसिव मैन्युफैक्चरिंग से।
ये मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ावा देने के लिए सरकार कुछ स्कीम्स भी लेकर आ रही है और उसमें पीएलआई ये तो बार वो पीएलआई अच्छा फिर तो हर सेक्टर ही पीएलआई मांगी चली जा रहा है सर तो फिर सब्सिडी और पीएलआई में फ़र्क क्या रह जाएगा?
हाँ। हाँ हाँ ये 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 बिल्कुल गलत होगा। एक हर एकदम पीएलआई सक्सेसफुल होती है जब सफल होती है जब उसको टारगेट करते हो कि जो लीडर्स हैं कंपनी दुनिया में उनको यहाँ लेके आओ। मतलब जैसे Apple Apple computers, Apple telephones, Apple iPhones जो हैं, ये अब सक्सेस, बहुत बड़ी सक्सेस है और बहुत सफलता मिलेगी देश को भी।
तो हम अपने ब्रांड क्यों नहीं बनाते एप्पल जैसा सर हमारे देश में भी तो बन सकता है। वैसे ही सरकार चाहती है कि मैन्युफैक्चरिंग हब बने।
वो तो हम वो हाँ तो ये तो हम फेल हो गए हैं ना। तो मेरा मतलब है कि अब अब हम एबीसी सीखना शुरू करें कि अब सबसे जो हमारे देश ने अच्छी, बहुत अच्छी कंपनियाँ हैं और काफ़ी उन्होंने सफलता उनको मिली है, पर आप हर चीज़ में लीडर को कम, कम कम्पीट नहीं कर सकते। तो हमें देखना चाहिए कि कौन है। पहले तो पूछो अपने देश में, अंबानी, अदानी, टाटा सबको बुलाओ, हाँ, और पूछ कहो कि भाई तुम लेबर इंटेंसिव मैन्युफैक्चरिंग करना चाहते हो कि नहीं, ये कपड़े वगैरह बनाने में बनाने से वो चाहते हैं। अगर वो कहें कोई करना भी चाहे उसको ये he will need to do to bring a superior product. ऐसे नहीं कह सकते कि भाई हमने जैसे कहते हैं ना मी टू, मैं भी वैसे ही वैसी कमीज़ बेचूंगा जो वो बेच रहा है। नहीं, कुछ खास। मेरा जो बैकग्राउंड है ना प्रॉक्टर एंड गैम्बल में था, तो इसलिए मुझे पता है कि अगर जीत करनी, जीत होनी चाहिए, जीत होगी उसको मिलेगी जीत जो कंज्यूमर को कुछ खास एक्स्ट्रा दे सके, सुपीरियर कैसे क्या दे सकता है।
यस
तो ये इसका मतलब आर एन डी पे स्पेंड करना, तो बहुत लंबा रूट है। हमारी कंपनी आर एन डी पे खर्चा नहीं करती, तो इसलिए छोड़ दीजिए, बुला लीजिए अंबानी अदानी वगैरह को, सबको बुलाओ। लेकिन सही बात है कि जैसे एप्पल के साथ हुआ ना, वैसे वही सवा वही है। जाओ दुनिया में देखो किसके पास नंबर वन मार्केट शेयर है, उसको यहाँ लेके आओ। और हो सकता है वो भी चीन में है, पर वो ढूंढ रहा है, घबरा रहा है वहाँ। चीन के जो जहाँ कंपनियाँ हैं वो बहुत घबराई हुई हैं, multinational company.
China plus one policy पे तो चल रही है।
चाइना प्लस वन आप जानते ही हैं। तो चाइना प्लस वन रजत, वही मैं बात कर रहा हूँ, चाइना प्लस वन फॉलो करो। वो कंपनियाँ इस वक्त चाहती हैं, पसंद करती हैं वियतनाम को, मैक्सिको को, तो उनको बताना है कि हिंदुस्तान वाकई तैयार है। हमने क्या-क्या किए हैं, हमने रोड माइलेज डबल कर दी है, इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत इम्प्रूव कर दिया है, जीएसटी के साथ एक देश बना दिया है, बहुत सारी अच्छी खूबियाँ, अच्छी कहानी है हमारी देश की। उनको यहाँ लाना है और उनको पीएलआई देना है। और उनको ये भी कहना है कि टैरिफ जो होता है ना, टैरिफ ड्यूटी, इंपोर्ट ड्यूटी, वो हम नीचे ले आएँगे ग्लोबल स्टैंडर्ड्स पे। तो ये प्रोटेक्शन जो भी मिलेगी कुछ सालों के लिए है, पर ख़त्म हो जाएगी। तो वी नीड ग्लोबल स्टैंडर्ड्स. तो उनको शुरू दिन वन, डे वन से शुरू करना है ये ये विचार से। तो इसमें हमें पीएलआई को भी उसको आ, मतलब ट्वीक करना पड़ेगा। और हमें पीएलआई, पीएलआई को क्या कहते हैं, सब्सिडाइज देनी, जो सब्सिडी देते हैं ना, जो रिवॉर्ड देते हैं।
हम तो सिर्फ एग्री में ही सब्सिडी समझते थे, पर ये तो एक तरीके का पीएलआई में जितना पड़ता चला जा रहा है उतना आप सब सेक्टर्स बोल रहे हैं कि पीएलआई का बेनिफिट दे दीजिए।
हाँ। हाँ नहीं नहीं, तो ये बिल्कुल गलत हुआ है।
हम्म।
तो आप उन कंपनीज को टारगेट करो और उनको पीएलआई एक्सपोर्ट पे सब्सिडी दो।
जो बना रहे हो उसका आप एक्सपोर्ट करोगे तो तब परफॉर्मेंस लिंक इंसेंटिव आपको तब मिलेगा।
हाँ, तो मतलब वो आसान नहीं होगा क्योंकि W T O, we have to meet W T O rules also, पर तरीका हम ढूंढ सकेंगे, कोई ना कोई ये जुगाड़ में आ जाएगा।
अच्छा, सब्सिडी का बोझ तो एग्री पे भी है, तो सर क्या ये पीएलआई कुछ ये एग्रीकल्चर में नहीं हो सकती? Not that performance link incentive, लेकिन आप कुछ पैदावार करने के लिए, पर्टिकुलर क्रॉप्स की पैदावार करने के लिए आप कुछ किसी तरीके के इंसेंटिव्स किसानों को नहीं दे सकते?
हाँ हाँ, ये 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 और ये बिल्कुल आप पीएलआई कह रहे हैं ना एग्रीकल्चर, तो फूड प्रोसेसिंग लेबर इंटेंसिव है, वो किसान के नज़दीक है, लेकिन उसके लिए वो फार्म लॉज पास करने पड़ेंगे, तो वो भी हो सकता है क्योंकि वो बेचने पड़ेंगे।
हाँ, फार्म लॉज पास कराना आसान नहीं होगा।
आसान नहीं होगा, पर फिर भी हमें, हमने तो बेचे भी नहीं ना बराबर। मैं मार्गरेट थैचर कहती थी, सबसे बड़ी रिफॉर्मर वो डेंग शाओपिंग, ये कहते थे कि रिफॉर्म को बेचना पड़ेगा।
वो मार्गरेट थैचर 80 परसेंट टाइम बिताती थी रिफॉर्म को बेचने में और खाली 20 परसेंट रिफॉर्म करने में। तो हमने किसी ने बेचा नहीं। नरसिम्हा राव से लेके मनमोहन सिंह, अभी मन, मोदी, किसी ने बेचा नहीं है रिफॉर्म। अब बेचना पड़ेगा। पर खैर वो और कहानी है। पर मैं कह रहा था कि फूड प्रोसेसिंग बहुत बड़ी मार्केट है दुनिया में और हिंदुस्तान में भी हो सकती है। और काफ़ी जो हमारा, हमारी आबादी है ना वहाँ, मतलब उत्पादन है जो एग्रीकल्चर, खेती का उत्पादन बहुत काफ़ी हर साल नष्ट हो जाता है, रॉटन हो जाता है, तो उसको बचाने के लिए अभी बड़ा फ़ायदा मिलेगा। तो इसलिए, और आप एग्रीकल्चर की बात कर रहे थे तो वहाँ तो मैं जो सब्सिडी दूंगा ना, वो दूंगा ये किसानों को, पंजाब, यूपी, वेस्ट यूपी और हरियाणा, ये जो जो जिन्होंने तंग किया था इस पिछले ये किसान किसान जब लॉज पास कर रहे थे हम, उनको वो गलत क्रॉप्स इस वक्त उगा रहे हैं। उन्हें ये जो चावल और गेहूं और गन्ना, ये तीनों क्रॉप्स बिल्कुल गलत क्रॉप हैं। ये पानी बहुत ज़्यादा ले जाते हैं, हमारी ज़मीन ख़राब कर रहे हैं और ज़मीन और और हवा वो हर साल उसके उस नवंबर के वक्त हवा हमारी गंदी कर देते हैं।
पराली जलाते हैं तो हम्म।
तो ये बहुत इनकी हानि होती है देश को। तो इसलिए उनको पैकेज देना है, उनको फार्मर्स को सिखाना है कि ये चावल वगैरह तो दे, एक तो है एक एक्सेस बना दिया है, मतलब अभी हमें ज़रूरत नहीं है इतनी।
ज़्यादा हो गए। हम्म।
तो दूसरी बात है कि अगर ज़्यादा वैल्यू क्रॉप बनाओगे ना, जैसे सब सब्जियां हैं, टमाटो, फल, ऑयल सीड्स, दालें, ये हम इंपोर्ट करते हैं अभी तक। इनको बनाओगे तो ज़्यादा पैसे बन सकते हैं और और खर्चा भी देश को, मतलब government को ज़्यादा नहीं पैकेज देना पड़ेगा, क्योंकि एक तो खैर हाँ पैकेज दो, पर ज़्यादा नहीं, क्योंकि जो उस जो बचत होगी ना, अभी इतनी जो फ्री इलेक्ट्रिसिटी दे रहे हैं उसमें इतना पैसा स्टेट्स के बाद, मतलब अपना ट्रेजरी को नष्ट कर देते हैं ये सब्सिडीज़। तो वो बचाव के लिए वो जो सब्सिडी है, fertilizer subsidy, pesticide subsidy, water इलेक्ट्रिसिटी सब्सिडी, ये सब सब्सिडीज फ्री हो जाएगा, सब पैकेज एकदम फ्री हो जाएगा सच्ची।
हम्म।
तो ये भी प्रायोरिटी है।
थोड़ा सा मार्केट सेंट्रिक भी आते हैं बिकॉज इससे ना शेयर मार्केट में बहुत तेज़ी देखने को मिल रही है और उसमें ना हम बार बार बात करते हैं ये सरकारी कंपनियाँ ये बहुत तेज़ी चल गई हैं, इनका मार्केट कैप बहुत ऊपर हो गया है, लेकिन बार बार ना कुछ ऐसी सरकारी कंपनियों के बारे में बात आती है जिनको सरकार को अभी भी संभालना पड़ रहा है, जैसे कि B S N L, M T N L, और पिछले चार साल में तीन बार तो बेल आउट मिल चुका है B S N L, M T N L को मिलाकर कंबाइंड।
बिल्कुल।
तो क्यों नहीं सरकार इनको अलग कर देती, क्यों रखा हुआ है इनको अपने पास?
बिल्कुल हाँ, ये वाकई इस, तो जब मैं सोचता हूँ ना ये नहीं, आप ये बिल्कुल फेल हो गई है ये सरकार इस इस चीज़ में।
नहीं, पर सरकार बोलती है कि डिविडेंड मिल रहा है इनसे नहीं, इनसे नहीं, बाकी की कंपनियों से, जैसे कि
इसने डिविडेंड क्या कोई नहीं नहीं देखो नहीं नहीं बिल्कुल सरकार का काम बिजनेस चलाना नहीं है, सरकार का काम गवर्नेंस है, सरकार चलाना। हर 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 बंदे को, हर व्यक्ति को, हर इंस्टीट्यूशन को अपना काम करना चाहिए। तो सरकार का काम बिजनेस चलाना नहीं है। ठीक है, महारत्ना स्ट्रेटेजिक रीजंस के लिए रख लो, उसके बाद सबको बेचना चाहिए। और ये ये देश अगर कंपनी होती ना जिसका काम होता डिसइन्वेस्टमेंट वगैरह, वो भी फेल हो जाती। तो ये वाकई गवर्नमेंट की फेलियर है। तो मुझे मैं याद करता हूँ क्योंकि वाजपेयी गवर्नमेंट के वक्त मैं यहाँ था और अरुण शौरी थे मिनिस्टर ऑफ डिसइन्वेस्टमेंट प्राइवेटाइजेशन, और कमाल कर दी उन्होंने। अब ये उसके बाद किसी गवर्नमेंट के पास हौसला नहीं है ये करने के लिए, डर जाते हैं। और लेकिन एक तो बहुत सारे पैसे आ सकते हैं गवर्नमेंट को, दूसरा है कि ये बीएसएनएल जैसे आपने बताया, ये तो इट्स ये तो जैसे एयर इंडिया जैसे कर रहे थे ना, अब बचाव हो गया, एयर इंडिया बिक गया, तो Air India is a good model, तो तो बाकियों को बेच देना चाहिए। और ऐसे भी कर सकते हैं, रिस्पॉन्सिबली बेच सकते हैं। रिस्पॉन्सिबली मतलब कि जो एम्प्लॉयज़ हैं उनको भी कुछ फ़ायदा मिलना चाहिए बेचने के वक्त।
हम कौन सा बोल रहे हैं पूरा बेच दो, थोड़ा थोड़ा भी बेचोगे तब भी, जैसे कि साठ लाख करोड़ का मार्केट कैप है तो दस परसेंट बेचा तो,
हाँ, नहीं नहीं, वे तो ये तो बिल्कुल फेलियर है, इस इस बिल्कुल फेलियर फेल हो गई है ये गवर्नमेंट। और हमारी तो बहुत उम्मीद उम्मीद थी, हर साल टारगेट बनाती है डिसइन्वेस्टमेंट, और फिर टारगेट नहीं मीट किया,
क्योंकि वो टैक्स कलेक्शन से अच्छा पैसा मिल जाता है ना आजकल सर।
हाँ, तो ये है, RBI से डिविडेंड आ रहा है, टैक्स कलेक्शन अच्छा है, जीएसटी अच्छा है, सब कुछ ठीक है, तो फिर भी ये गलत चीज़ है, डाइवर्ट करती है एनर्जी ऑफ द गवर्नमेंट. और ये काम बस महारत्न पहले पॉलिसी अनाउंस कर चुके हैं बजट में कि भाई ये सब बेच देंगे हम, बैंक्स को बेचना था ये।
हम भी बहुत समय इंतजार कर रहे हैं पीएसयू बैंक्स में डिसइन्वेस्टमेंट होगा, कुछ कंपनियों के नाम बार बार आते हैं पर होता नहीं है। अच्छा, ये टैक्सेशन के ऊपर ही सवाल है सर, आम आदमी को कुछ भी मिलेगा? आज तो इतनी है ना वित्त मंत्री से, लेकिन वित्त मंत्री से बहुत समय से ऐसी आस है कि कुछ तो मिडिल क्लास को खुश करने वाली अनाउंसमेंट करनी चाहिए, कुछ टैक्स स्लैब में टिंकरिंग हो सकती है या फिर कुछ रिडक्शंस, एग्जेम्पशंस कुछ बढ़ सकते हैं क्या?
हाँ। हाँ। मैं समझता हूँ कि ज़्यादा टैक्स में फ़र्क नहीं पड़ेगा। सिर्फ हाँ हो सकता है कि इन्फ्लेशन की वजह से जो सबसे लोएस्ट स्लैब है ना, जो एग्जेम्पशन, जो लोएस्ट एग्जेम्पशन, वो शायद थोड़ी ऊपर कर सकते हैं। जैसे किसानों को जो पीएम किसान जो है प्रोग्राम, उस पर अभी छः हज़ार दे रहे हैं, वो छः से सात आठ हो सकता है, हो हो सकता है, लेकिन इन्फ्लेशन हाँ वही वही बात है, इन्फ्लेशन एडजस्टमेंट हो सकती है, लेकिन let us not hold our breath.
इन्फ्लेशन एडजस्ट करके, क्योंकि पाँच साल से बदला नहीं है वो। Middle class को नहीं मिलेगा कुछ?
मैं तो समझता हूँ कि जो वो भी हो सकता है, पर ये प्रायोरिटी नहीं है। प्रायोरिटी है इस वक्त रोज़गारी, और होनी चाहिए भी रोज़गारी, और हो भी, हम सफल भी हो सकते हैं। बहुत सारे लोग कहते हैं कि अब एआई, रोबोटिक्स, तो ये ये नौकरियाँ नष्ट हो जाएंगी टेक्नोलॉजी के साथ। मैं सोच मैं मेरी मेरा विचार ये है कि इन ये पहले जो नौकरियां नष्ट होंगी ना, वो वाइट कॉलर जॉब्स होंगी, जो टेक्नोलॉजी में हैं, मतलब जो आईटी में हैं, उनकी नौकरियां ज़्यादा रिस्क पे हैं। लॉयर्स, अकाउंटेंट्स, ये सब एआई ज़्यादा मतलब उसमें करेगा पहले। ये रोबोटिक्स वगैरह हाँ ये भी बदल जाएंगे मतलब, पर कुछ साल हैं हम अभी, तो जितने साल हैं और अभी जवान देश है, वो भी पंद्रह साल के बाद बूढ़ा हो जाएगा हमारा देश भी, जैसे चीन बूढ़ा हो रहा है, तो फिर मुश्किल हो ज़्यादा हो जाएगा। पर अभी है टाइम और अभी हमें सीज द मोमेंट. और क्या उसके बाद क्या प्राइज़ प्राइज़ क्या है, हैं? फर्स्ट प्राइज़ वो है कि देश ट्रांसफॉर्म हो जाएगा, गरीब देश से मिडिल क्लास देश हो जाएगा। और हमारे सामने चीन ने किया है और हम भी कर सकते हैं।
सर बहुत बहुत शुक्रिया गुरचरण जी हमारे साथ जुड़ने के लिए और बजट से पहले अपने व्यूज़ देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया sir.
Thank you, thank you.
Thank you sir.
BizTak आपके लिए लाया है प्रीमियम मेंबरशिप प्रोग्राम, जहां आपको मिलेंगे कई सारे फायदे, जिनमें मार्केट न्यूज़लेटर, लाइव चैट पर आपके सवालों के सबसे पहले जवाब, मार्केट आउटलुक, वीकेंड पर मार्केट स्कैन, एंकर्स के साथ चैट और भी बहुत कुछ। इस प्रीमियम सब्सक्रिप्शन में तीन तरह के प्लान्स हैं, सिल्वर, गोल्ड और प्लैटिनम, जिनकी शुरुआत मात्र एक सौ उनसठ रुपए महीने से होती है। इससे जुड़ना भी बेहद आसान है। BizTak के यूट्यूब चैनल पर जाएं, ज्वाइन बटन पर क्लिक करें और अपना प्लान सिलेक्ट करें। बस बन गए आप हमारे प्रीमियम मेंबर।